Good evening, good evening, good evening, good evening Negi soldiers, कैसे हैं आप लोग? बेटा आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं MASTER PLAN। Yes, complete road map मैं डिस्कस करने वाला हूं to crack GATE and ESE 2025-26 in first attempt, है ना। तो आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जितने भी नेगी सोल्जर्स 2025 से 26 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर करने का सोच रहे हैं, मैं टाइमलाइन डिस्कस करने वाला हूं, कब तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए, कितना time revision, practice, test analysis के लिए सफिशिएंट रहेगा, आपको किन सब्जेक्ट से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। इसके साथ साथ मैं भी, मैं ये भी डिस्कस करने वाला हूं कि एक परफेक्ट स्ट्रेटजी क्या है सिलेबस को कंप्लीट करने की। क्या स्टार्टिंग में सिर्फ पीवाईक्यूज करने चाहिए, क्या स्टार्टिंग में सिर्फ नए क्वेश्चंस करने चाहिए, क्या रिवीजन स्टार्टिंग से करते हुए चलना चाहिए या एंड में रिवीजन करना चाहिए। तो ये पूरा डिस्कशन आज इस पर्टिकुलर सेशन में होने वाला है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, yes, MASTER PLAN for GATE and ESE 2025-26, and I want my Negi soldiers to crack in first attempt. ठीक है, तो फटाफट से इस लिंक को हर जगह शेयर कर दो, सबको बता दो कि Negi Sir लाइव आ चुके हैं सेशन को लेकर। बेटा जो लोग मेरे सेशन के लिए पहली बार आ रहे हैं, let me introduce myself. My name is Devendra Singh Negi and I am GATE All India rank 1। I am GATE All India rank 1, XE paper twice, है ना। GATE XE paper में मेरा रैंक 1 दो बार था। I am teaching for GATE and ESE लगभग 12 साल हो चुके हैं, है ना, 12 साल होने वाले हैं। And yes, I completed my masters from IIT Bombay. I was the topper of my batch. अब इससे पहले कि मैं सेशन को स्टार्ट करूं, एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि बहुत सारे नेगी सोल्जर्स 25, 26 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं। तो बेटा अगर आप unacademy पर मेरी गाइडेंस के साथ जुड़ने का सोच रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, unacademy पर अभी 50% ऑफ चल रहा है। unacademy पर अभी 50% ऑफ चल रहा है नेगी 10 कोड लगाने पर। अगर आप नेगी 10 कोड यूज करते हैं तो आपको फ्लैट 50% ऑफ मिलता है और साथ में आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलती है for both ME and XE. अच्छा, ये जो फ्लैट 50% ऑफ है, चाहे आप प्लस का Subscription लो या फिर आइकॉनिक लो, दोनों पर ही ये ऑफर अवेलेबल है, एप्लीकेबल है। छः महीना, बारह महीना, पंद्रह महीना, चौबीस महीने का अगर आप Subscription लेते हैं तो आपको 50% ऑफ मिल रहा होगा। अगर आप 2025 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ gate me gate XE के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं 2025 के लिए, तो आप 12 महीने का Subscription ले सकते हैं। अगर आप GATE plus ESC, GATE plus ESC 2025 की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो आप 15 महीने का Subscription ले सकते हैं। और अगर आप 2026 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं तो आप 24 महीने का Subscription ले सकते हैं। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप Subscription परचेज कर सकते हैं अगर आप मेरी पर्सनल गाइडेंस में प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो। अच्छा, ये जो ऑफर है इसकी लास्ट डेट आ चुकी है और ये जो ऑफर है ये केवल आपका 17 फरवरी तक वैलिड है। हालांकि मैं आपको यहाँ पर ये चीज सजेस्ट करूंगा, अगर आपने मन बना लिया है 2025-26 के लिए प्रिपेयर करने का तो ऑलरेडी काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। Don't delay it, don't delay it, as soon as possible आप Subscription लेकर अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। चलिए नाउ नाउ आज का सेशन मैं एक बहुत बड़े स्टेटमेंट के साथ स्टार्ट कर रहा हूं। GATE is an easy exam, है ना। और ये मैं बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ, है ना, अपने एक कन्विक्शन के साथ, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूं कि गेट एक इजी एग्जाम है। अगर कोई लर्नर है, अगर कोई कैंडिडेट है, अगर कोई एस्पिरेंट है, उसकी प्रिपरेशन में अगर ये तीन चीजें हैं तो 100% गेट उस लर्नर के लिए एक इजी एग्जाम ही है। पहला जो आता है वो आता है लर्नर की तरफ से। अगर लर्नर gate exam के लिए, gate exam के लिए डिसिप्लिन के साथ, डेडिकेशन के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ, डिसिप्लिन, डिटर्मिनेशन एंड डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन कर रहा है, यहां पर चीजों को समझना बेटा, this is required from the learner side, candidate side, कि भाई क्लास है, लाइव क्लास है तो मुझे लाइव क्लास अटेंड करनी है तो करनी है, क्विज है तो क्विज मुझे अटेंड करना है तो करना है, एनटीपीपी मिली है मुझे सॉल्व करना है तो करना है। अगर उस लेवल का कमिटमेंट है, उस लेवल का डिसिप्लिन है, उस लेवल का डिटर्मिनेशन है, उस लेवल का डेडिकेशन है, तो 100% is it is one of the ingredient जो कि गेट के एग्जाम को उसके लिए इजी बना देगा। दूसरी चीज जो आती है प्लेटफॉर्म की साइड से वो है क्वालिटी कंटेंट, वो है क्वालिटी कंटेंट, यानी कि जो आपको कंटेंट मिल रहा है वो किस डेप्थ का मिल रहा है। ऐसा तो नहीं है कि आपको ऊपर ऊपर से सुपरफिशियली टॉपिक्स को टच करवा दिया गया है। अगर आपको क्वालिटी कंटेंट मिल रहा है, क्वालिटी कॉन्सेप्ट्स मिल रहे हैं, जो गेट मैकेनिकल XE की डेप्थ रिक्वायर्ड है उस डेप्थ पर जाकर आपको कॉन्सेप्ट्स मिल रहे हैं, जो इंजीनियरिंग सर्विसेज की विड्थ रिक्वायर्ड है उस विड्थ को कवर किया जा रहा है, किस तरीके के प्रॉब्लम्स आपको क्लास में करवाए जा रहे हैं, क्लास के जो प्रॉब्लम्स है उनका लेवल क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपको सिर्फ दो चार पीवाईक्यूज करवा के सिलेबस कवर करवा दिया जा रहा है। तो अगर आपको क्वालिटी क्वेश्चंस क्लास में करवाए जा रहे हैं, क्लास के बाद आपको डीपीपी में क्वालिटी क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, साथ में आपको एक अच्छी टेस्ट सीरीज दी जा रही है, तो 100% this is the second thing which will make your GATE exam an easy exam. और तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसको काफी लोग सबसे ज्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, गाइडेंस। सबसे ज्यादा अंडर एस्टिमेटेड चीज है गाइडेंस। लोगों को लगता है कि गाइडेंस का बहुत ज्यादा कोई रोल है नहीं, हम लोग पढ़ाई कर लेंगे, प्लेटफॉर्म पर हमको कंटेंट मिल जाएगा। But I am telling you बेटा, पिछले तीन चार दिन दस दिन में मेरी बहुत सारे बहुत सारे लर्नर से बात हुई है और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये जो गाइडेंस वाला पार्ट है वो उनकी प्रिपरेशन में मिसिंग था। आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, किस तरीके से पढ़ना है, टेस्ट सीरीज कब से स्टार्ट करनी है, कब रिवीजन करना है, कैसे रिवीजन करना है, कितना रिवीजन करना है, है ना, क्या फ्रीक्वेंसी रहनी चाहिए, कब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए, ये सारी चीजें गाइडेंस का एक इंटीग्रल पार्ट होती है। And trust me, guidance is one of the one of the most important factor of your preparation. तो कुल मिला के अगर आपकी प्रिपरेशन में तीनों चीजें हैं, अगर आप डिसिप्लिन में पढ़ने के लिए रेडी हैं, डिटर्मिनेशन के साथ पढ़ने के लिए रेडी हैं, डेडिकेशन के साथ पढ़ने के लिए रेडी हैं, आपको एक बेहतरीन लेवल का कंटेंट मिल रहा है, क्वालिटी क्वेश्चंस मिल रहे हैं, नए प्रॉब्लम्स मिल रहे हैं, एक बढ़िया टेस्ट सीरीज मिल रही है जो कि गेट के लेवल को मिमिक कर रही है, गेट के लेवल को रेप्लिकेट कर रही है, बेहतरीन लेवल के एमसीक्यू, एमएसक्यू, एनएटी क्वेश्चंस आपको टेस्ट सीरीज में मिल रहे हैं, एक प्रॉपर गाइडेंस में आप प्रिपेयर कर रहे हो, तो यस, आपके लिए आपके लिए गेट एक इजी एग्जाम होने वाला है। अदरवाइज जैसा कि नोशन चलता हुआ आ रहा है कि गेट डिफिकल्ट एग्जाम है, तो वो डिफिकल्ट एग्जाम बना ही रह जाएगा अगर तीन में से एक भी इंग्रेडिएंट मिसिंग है। नाउ अब मेरे गेट के एग्जाम को इजी बोलने का एक रीजन और भी है, क्योंकि ये नंबर्स कहीं ना कहीं उस चीज को जस्टिफाई कर रहे हैं। गेट के एग्जाम में ऐसा नहीं है कि आपको 95 मार्क्स लाने आउट ऑफ 100 या फिर 90 मार्क्स लाने हैं। अगर आप इस डेटा को देखोगे, ये मेरे पास लेटेस्ट डेटा जो 2023 का है वो अवेलेबल है। आप देख पा रहे होंगे कि जिस भी बच्चे की मैकेनिकल में।
60 प्लस मार्क्स आए होंगे, या 61 बोल देता हूँ रादर, जिसके भी मैकेनिकल में 61 मार्क्स आए होंगे, 60 से ज्यादा मार्क्स आए होंगे, तो उसकी रैंक 450 से नीचे ही रही होगी। उस बच्चे को पीएसयू मिल गया होगा, उस बच्चे को जो भी आईआईटी चाहिए थी या आईआईएससी बेंगलोर चाहिए था मिल गया होगा। सिमिलरली XE के पेपर में जिस भी बच्चे के 60 प्लस आए होंगे उसकी रैंक 300 से नीचे रही होगी और उसको भी काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज आईआईटीज में, आईआईएससी बेंगलोर में मिल गई होगी। तो यार एक ऐसा एग्जाम जहां पर 15 मार्क्स का एप्टीट्यूड है, 13 मार्क्स का मैथमेटिक्स है जो कि प्योरली प्रैक्टिस बेस्ड चीजें हैं, 72 मार्क्स का टेक्निकल है जो कि आप मैकेनिकल में पढ़ते हैं, उस एग्जाम में अगर आप 100 में से 100 मार्क्स नहीं ला पा रहे हैं तो फिर यार कहीं ना कहीं आपकी जो प्रिपरेशन है उसमें कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ जरूर है। तो यार unacademy पर जब आप आते हो तो ये आपकी साइड वाला पार्ट है, ये unacademy प्लेटफॉर्म की साइड वाला पार्ट है, एंड ऑफ कोर्स ये मेरा पार्ट है, क्योंकि अगर आप नेगी टेन लगाकर आते हो तो आई विल मेक श्योर कि आप अपना जो भी attempt लिख रहे हैं वो आपका बेस्ट attempt हो, आप एग्जामिनेशन हॉल में एक बेस्ट परफॉर्मेंस दे पाओ। चलो now, now let us suppose आपने मन बना लिया है 2025 के लिए प्रिपेयर करने का, दो हज़ार, आ, gate 2025 मैकेनिकल XE के लिए प्रिपेयर करने का आपने मन बना लिया है, तो आपके दिमाग में एक क्वेरी ये आ रही होगी कि सर अगर मैं आज से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करता हूं, कल से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करता हूं, तो क्या मेरे पास सफिशिएंट टाइम है सिलेबस को कंप्लीट करने का, रिवीजन करने का, प्रैक्टिस करने का, एनालिसिस करने का, टेस्ट सीरीज लिखने का? तो मैं यार यहां पर एक चीज बता दूं बेटा, जो, जो मैंने एक टाइमलाइन बनाई है मैं उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूं। मेरे अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको गेट का सिलेबस बहुत अच्छे से कवर करना है, अगर आपको गेट का सिलेबस बहुत अच्छे से कवर करना है, हर चीज को डेप्थ में समझते हुए चलना है, हर कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलना है, हर डेरिवेशन को करते हुए चलना है, हर डेरिवेशन को समझते हुए चलना है, हर टॉपिक के बाद प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए चलना है, तो मेरे को जो, मेरी जो कैलकुलेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेबस करने की, सिलेबस कंप्लीट करने के लिए 1380 घंटे लगते हैं। ये, ये मेरा ओपिनियन है। जब आप हर चीज, जिस तरीके से मैं हर चीज डेप्थ में पढ़ाते हुए चलता हूं, अगर उस तरीके की डेप्थ में जाकर आप मैकेनिकल के सारे सब्जेक्ट्स कवर करेंगे इंक्लूडिंग एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स, तो लगभग 1380 घंटे लगते हैं। कई जगह पर ये 1000 घंटे, 900 घंटे भी होते हैं, but for me again I am saying, I am talking about quality content, तो लगभग 1380 घंटे आपको रिक्वायर्ड होते हैं। नाउ यहां से कल से लेट अस सपोज, कल से लेट अस सपोज आप 6 घंटा रोज देते हो अपनी गेट की प्रिपरेशन को सिलेबस कवर करने के लिए, तो लेट अस सपोज अगर कल से आप छह घंटा रोज दे रहे हैं अपनी गेट के सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए, तो अगर मैं 1380 को 6 से डिवाइड करूं तो ये कहीं ना कहीं 230 दिन के आसपास आता है। यानी कि अगर आप हर दिन 6 घंटा पढ़ते हैं तो आपको लगभग 230 दिन चाहिए कंप्लीट सिलेबस को कवर करने के लिए। अब अगर मैं ये एज्यूम करके चलूं कि आप हफ्ते में जो 7 दिन होते हैं उनमें से 6 दिन पढ़ाई कर रहे हैं, गेट के सिलेबस को कवर कर रहे हैं, तो आपको लगभग 38 वीक्स का रिक्वायरमेंट होगा। 38 हफ्ते 38 वीक्स आपको लगेंगे गेट का सिलेबस कंप्लीट डेप्थ में जाकर कवर करने का, जहां पे आपका मैकेनिकल का सिलेबस तो होगा ही होगा, साथ में XE की जो डेप्थ है उसका सिलेबस भी कंप्लीट होगा। और अगर मैं 38 वीक्स को मंथ्स में कन्वर्ट करूं तो ये आता है साढ़े नौ महीने। This will be 9.5 months. अब अगर मान लो मैं फिफ्टींथ ऑफ फेब से काउंटिंग स्टार्ट करूं तो मुझे लगता है साढ़े नौ महीने का मतलब है November end. By November end, by November end आपका पूरा सिलेबस बहुत डेप्थ में जाकर कंप्लीट हो जाएगा। आपका पूरा सिलेबस नवंबर एंड तक बहुत डेप्थ में जाके जो रिक्वायर्ड है आज के कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम की, वहां पर आपका उस लेवल पे जाके आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि आपके पास दो महीने बचते हैं अच्छे से रिवीजन करने का और टेस्ट सीरीज लगाने का, जो कि एक सफिशिएंट टाइम है, जो कि एक सफिशिएंट टाइम है। तो यहां से आगे अब मेरी सलाह आपको यह होगी कि बाई चांस अगर आप 2025 के लिए प्रिपेयर, ये मैं जो डिस्कशन कर रहा हूं 2025 के लिए प्रिपेयर करने के लिए बोल रहा हूं, 2025 के लिए डिस्कशन कर रहा हूं। अगर किसी को 2026 के लिए प्रिपेयर करना है तो आप फिर पर डे में जो नंबर ऑफ आवर्स है वो थोड़ा कम करके अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। तो यार अगर नवंबर एंड तक आपका सिलेबस कंप्लीट होता है तो आपके पास बचा दिसंबर 24 एंड जनवरी 25, ये दो महीने आपके पास बचे रिवीजन करने के लिए, फुल रिवीजन करने के लिए। हालांकि रिवीजन आप डेली बेसिस पे करने वाले हो, वीकली बेसिस पे करने वाले हो, मंथली बेसिस पे करने वाले हो, बट मैं बात कर रहा हूं एक फाइनल सिलेबस खत्म होने के बाद वाले रिवीजन की। तो आपके पास दिसंबर जनवरी दो महीना है अच्छे से फुल सिलेबस को रिवाइज करने का, at the same time test series के जो मॉक टेस्ट हैं, फुल लेंथ टेस्ट हैं, उनको लिखने का। तो yes, there is a sufficient time. मैं यहां पर खड़े होकर आपको पूरे कन्विक्शन के साथ बोल रहा हूं कि अभी भी सफिशिएंट टाइम है। अगर आप रोज छह घंटा दे सकते हैं सिलेबस कंप्लीट करने के लिए तो नवंबर एंड तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। यहां पर मेरी सलाह आपको ये होगी बेटा, आप यहां से ज्यादा डिले मत करना, यहां से ज्यादा डिले मत करना, क्योंकि यहां से जितना डिले आप करते जाओगे आपका सिलेबस कंप्लीशन वाला टाइम उतना आगे भागता जाएगा और आपका ये जो रिवीजन और टेस्ट वाला टाइम है वो उतना कम होता जाएगा। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है लास्ट 11-12 साल का कि ये वाला टाइम जितना कम होता जाता है फाइनल परफॉर्मेंस आपकी उतनी खराब होती जाती है, आप अपनी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से परफॉर्म नहीं कर पाते हो। दो महीना ऑप्टिमम होता है, साठ दिन सत्तर दिन ऑप्टिमम होते हैं रिवीजन करने के लिए, टेस्ट सीरीज लिखने के लिए। तो आप कोशिश करना कि आपका सिलेबस नवंबर एंड तक हो जाए, और ये पॉसिबल है अगर हर दिन आप छह घंटा देते हैं, मंडे टू सैटरडे आप छह घंटा देते हैं अपने सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए। तो पॉइंट नंबर वन जो मैं यहां पर आपको बताना चाह रहा हूं, yes you are having sufficient time, but don't delay beyond this. Start your preparation as soon as possible. चलते हैं आगे। नाउ सर हमने मन बना लिया है, सर हम कल से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाह रहे हैं। अब आप एक स्ट्रेटेजी बता दो कि अगर हम unacademy प्लस का Subscription लेते हैं या किसी XYZ का Subscription लेते हैं तो हम किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को एक बेस्ट वे में स्टार्ट कर सकते हैं, क्या स्ट्रेटेजी हमारी रहनी चाहिए। तो बेटा अगर आप 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो first thing which I am saying is a big no to the reference books. कई बार लर्नर जो होते हैं वो इस फेर में पड़ जाते हैं कि सर हम तो रेफरेंस बुक्स पढ़ेंगे, हम सर वहां से नॉलेज गेन करेंगे, सर वहां से हम प्रॉब्लम्स लगाएंगे। नो बेटा, you don't have that much time. आपके पास सिलेबस कंप्लीट करने के लिए केवल साढ़े नौ महीने हैं, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप हर सब्जेक्ट के लिए बुक्स पढ़ोगे फिर वहां से क्वेश्चंस लगाओगे। तो पहली चीज, आपको रेफरेंस बुक्स को फॉलो करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सर आप बोल रहे हो रेफरेंस बुक्स को फॉलो नहीं करना है, तो सर क्या चीज हम फॉलो करें? यहां पर भी आपने ज्वाइन किया है, फॉर एग्जांपल unacademy प्लस का अगर आपने Subscription लिया है तो सिर्फ और सिर्फ जो भी प्लस की क्लासेस के वीडियोस हैं वो आपको फॉलो करने हैं। And trust me, these videos are more than sufficient to give you the depth of the concepts, to give you the knowledge of the conceptual concepts. तो कॉन्सेप्ट्स के लिए आपको केवल क्लास के वीडियोस देखने हैं, लाइव देखोगे सबसे बढ़िया है, you must attend all the classes live only, but in case अगर कुछ रेस्ट्रिक्शन है टाइमिंग्स की तो आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हो। unacademy पर आपको लाइव के रिकॉर्डेड वर्जन भी अवेलेबल होते हैं। एक और चीज जो काफी लोग गलती करते हैं, जनरली लर्नर्स क्या करते हैं ऑनलाइन की दुनिया में, जब क्लास चल रही है, लाइव क्लास चल रही है, तो वो नोट्स, रनिंग नोट्स नहीं बनाते हैं। वो क्या करते हैं बेटा, क्लास के बाद फिर वो एक एक करके सजा सजा कर नोट्स बनाते हैं। बेटा ये आपको नहीं करना है। जिस तरीके से पैटर्न होता है ऑफलाइन क्लासेस में आपको रनिंग नोट्स बनाने होते हैं, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको रनिंग नोट्स बनाने हैं, क्योंकि आपके पास उतना टाइम नहीं है कि आप क्लास भी अटेंड करो उसके बाद आप सजा सजा कर नोट्स भी बनाओ। तो my humble request, my humble request कि आप बेटा प्लीज रनिंग नोट्स बनाएंगे।
अब यहाँ पर कुछ लर्नर्स का ये आता है, ये कंसर्न आता है कि सर जब हम रनिंग नोट्स बनाते हैं तो हम क्लास पर फोकस नहीं कर पाते हैं, हमको कॉन्सेप्ट समझने में प्रॉब्लम होती है। हालाँकि ऐसे लर्नर्स काफी कम है, परसेंटेज में हो सकता है 5-10% ही ऐसे लर्नर्स हैं जिनको रनिंग नोट्स बनाते टाइम समझने में दिक्कत होती है। तो मेरी सलाह आपको ये होगी बेटा, उस केस में unacademy प्लेटफॉर्म पर आपको एनोटेड नोट्स अवेलेबल होते हैं, आप क्लास अटेंड कर लो, आप अच्छे से समझ लो, उसके बाद आप एनोटेड नोट्स डाउनलोड कर लो, एनोटेड नोट्स के थ्रू आप फिर अपना नोट्स एक कंपाइल करके रख सकते हो। और साथ में unacademy पर most of the educators hand written notes भी देते हैं, तो वो हैंड रिटन नोट्स भी आपको मिल जाएँगे जो ओल्ड स्टूडेंट्स ने बनाए थे। तो रनिंग नोट्स आपको बनाने हैं, इनकेस नहीं बना सकते हो तो या तो एनोटेड पीडीएफ की हेल्प ले लो या फिर हैंड रिटन नोट जो पहले से बने हुए हैं किसी लर्नर के, वो आप यूज कर सकते हो। नाउ द नेक्स्ट पॉइंट जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, आपने लाइव क्लास अटेंड करी, लाइव क्लास खत्म हुई, इमीडिएटली आपको जो भी क्लास में पढ़ाया गया है उसका रिवीजन करना है। एंड ये जो प्रक्रिया है रिवीजन की, ये डेली रिवीजन होना चाहिए। You must revise on the daily basis जो जो आप पढ़ रहे हो। उससे क्या होगा, आपकी रिटेंशन कॉन्सेप्ट की ज्यादा रहने वाली है। तो please revise on the daily basis, जो भी आपने पढ़ा है, जो भी नोट्स आपने बनाए हैं, जो भी रनिंग नोट्स आपने बनाए हैं, उनका आपको डेली रिवीजन करना है। एक बार आपने रिवीजन कर लिया, हालाँकि रिवीजन करने में, डेली रिवीजन करने में आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो भी ढाई घंटे की क्लास होगी वो आप 10 से 15 मिनट में समराइज कर लोगे, रिवाइज कर लोगे। अब जैसे ही आपने रिवीजन खत्म किया, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं अपनी क्लास की बात करूँ तो जैसे ही क्लास खत्म होती है मैं उस क्लास से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं उन टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस दे देता हूँ, जिनको मैं एनटीपीपी बोलता हूँ। तो क्लास के तुरंत बाद जो भी टॉपिक्स आपने पढ़े हैं उससे रिलेटेड आपको प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स करनी है। और मेरी क्लास के जो प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स हैं, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स हैं, उनका नाम है नेगी 10 प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स। जितने भी सब्जेक्ट्स मैं पढ़ाता हूं हर सब्जेक्ट का Negi 10 practice problems on the daily basis I am giving, जो भी टॉपिक्स कवर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आज की क्लास की बात करूँ तो आज मैंने मिक्सिंग चैम्बर पढ़ाया है, आज मैंने हीट एक्सचेंजर का कॉन्सेप्ट पढ़ाया है, तो ऑलरेडी नेगी सोल्जर्स को मैंने मिक्सिंग चैम्बर, हीट एक्सचेंजर के ऑलरेडी डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम यानी कि एनटीपीपी दे दी है। अब आपने एनटीपीपी सॉल्व कर ली, इसमें आपको एक डेढ़ घंटा लगेगा सॉल्व करने में। इसके बाद एनटीपीपी में आपको नए क्वेश्चंस मिले। इसके बाद आपको पीवाईक्यूज साइमल्टेनियसली करने हैं, क्लास के साथ साथ करने हैं। कई बार लोग ये गलती करते हैं कि पीवाईक्यूज सोचते हैं कि सर जब एक बार चैप्टर खत्म हो जाएगा या फिर सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा तब हम पीवाईक्यूज करेंगे। बेटा ये बहुत ही रॉन्ग प्रैक्टिस है अकॉर्डिंग टू मी।
जो भी टॉपिक्स आपने आज पढ़े हैं क्लास में, फॉर एग्जांपल मैंने heat exchanger, mixing chamber, heat exchanger पढ़ाया है, तो उसके आपने नए क्वेश्चंस कर लिए एनटीपीपी में। इसके साथ साथ अब आपको पीवाईक्यूज करने हैं। जितने भी questions mixing chamber heat exchanger से आए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपको उसी दिन सॉल्व कर लेने हैं जिस दिन आपने पढ़ा है टॉपिक, यानी कि आज। देखो अगर आप देखोगे तो मैं कुछ इस तरीके से, इस तरीके से क्वेश्चंस देता हूं। आ, नए क्वेश्चंस एनटीपीपी में आ गए और ये सारे पीवाईक्यूज हो गए। एक और चीज मैं यहाँ पे बोलना चाहूंगा बेटा, जब मैं बात कर रहा हूं पीवाईक्यूज की, जब मैं बात कर रहा हूं पीवाईक्यूज की, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको मैकेनिकल के थर्मोडायनेमिक्स के पीवाईक्यूज करने हैं, आपको XE के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको केमिकल के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको PI के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको मेटलर्जी के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको फिजिक्स के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको एरोस्पेस के पीवाईक्यूज भी करने हैं, आपको केमिस्ट्री के पीवाईक्यूज भी करने हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक टॉपिक है मैक्सवेल रिलेशंस, अगर आप देखेंगे ये 2022 XE का पीवाईक्यू है, ये 2021 ME का पीवाईक्यू है, 2021 XE का पीवाईक्यू है, 2019 ME का पीवाईक्यू है, 2019 XE का पीवाईक्यू है, 2017 XE का पीवाईक्यू है, 2017 केमिस्ट्री का पीवाईक्यू है, 2016 XE का पीवाईक्यू है, 2014 केमिकल का पीवाईक्यू है, 2013 XE का पीवाईक्यू है। तो try to understand, be clear with the definition of PYQs. काफी लोगों को ये क्लैरिटी नहीं होती है कि पीवाईक्यूज का मतलब क्या है। बेटा पीवाईक्यूज का मतलब है कि वो जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट है वो जितने भी GATE के पेपर्स में है उन सब के पीवाईक्यूज आपको करने हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं फ्लूइड मैकेनिक्स की बात करूं तो आपको मैकेनिकल के पीवाईक्यूज करने हैं, आपको XE के करने हैं, आपको सिविल के करने हैं, आपको केमिकल के करने हैं, आपको PI के करने हैं, आपको मेटलर्जी के करने हैं, आपको एरोस्पेस के करने हैं। ठीक है, नाउ आपने सोने से पहले, आपने वो दिन खत्म होने से पहले जो भी टॉपिक आपने पढ़ा है उसका रिवीजन कर लिया, उसके नए क्वेश्चंस कर लिए, उसके पीवाईक्यूज लगा लिए। बेटा ये एक परफेक्ट स्ट्रेटेजी की मैं बात कर रहा हूं जो कि आपको फॉलो करनी चाहिए अगर आप चाहते हो कि gate exam में आपकी एक अच्छी रैंक आए, सिंगल डिजिट रैंक आए, डबल डिजिट रैंक आए, पहले attempt में आए। देखो अब जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो बहुत बार ऐसा होगा कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो पहले attempt में आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, जो कि मैं जितने भी नए क्वेश्चंस देता हूं उसमें हो सकता है कि आपसे अगर मैंने 10 क्वेश्चन आपको दिए तो 10 में से आपसे 6 बने, 4 नहीं बने। तो जो क्वेश्चन आपसे पहले attempt में नहीं बन रहे हैं वहां पर आपको क्या करना है, एक मार्किंग करनी है, मार्किंग करनी है, एक स्टार मार्क लगा दो ताकि, ताकि आपको ये पता रहे कि ये जो क्वेश्चन है मैं पहले attempt में नहीं कर पाया था। अब फ्यूचर में आपको क्या करना है, ये जो स्टार वाले, स्टार मार्क वाले क्वेश्चंस हैं इन्हीं को ही दोबारा सॉल्व करना है। अरे चंपू, जो क्वेश्चंस पहले attempt में बन गए तो वो तो दूसरे attempt में भी बन ही जाएंगे, तो दोबारा से आपको सारे क्वेश्चंस नहीं सॉल्व करने, आपको केवल वही क्वेश्चन दोबारा से सॉल्व करने हैं जो आप पहले attempt में सॉल्व नहीं कर पाए थे।
ये डेली बेसिस का रूटीन है। मान लो 10 दिन में आपका एक चैप्टर खत्म हो गया, या 8 दिन में आपका एक चैप्टर खत्म हो गया, या फिर 6 दिन में आपका एक चैप्टर खत्म हो गया। जैसे ही आपका चैप्टर खत्म हुआ, अब आपको इस पूरे चैप्टर को समराइज करना है, अपनी लैंग्वेज में समराइज करना है, जितना कंसाइज हो सके उस कंसाइज वे में समराइज करना है, यानी कि आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, यानी कि आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। शॉर्ट नोट्स में जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, वो बहुत ही कंसाइज वे में आपको लिखना है। एक बार आपने शॉर्ट नोट्स बना दिया, हालाँकि अभी आपको शॉर्ट नोट्स की वैल्यू समझ में नहीं आएगी, लेकिन जब आपका सिलेबस खत्म हो रहा होगा नवंबर एंड में, जब आप दिसंबर में जनवरी में रिवीजन कर रहे होंगे, तो ये रिवीजन के टाइम पर आपको ये शॉर्ट नोट्स बहुत हेल्प करने वाले हैं। रिवीजन के टाइम पर ये जो शॉर्ट नोट्स हैं ये आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि जब रिवीजन करते हैं, जब रिवीजन करते हैं तो यार आपके पास उतना टाइम नहीं होता कि आप एक एक नोटबुक जो आपकी भरी हुई है उसको पलट कर देखेंगे कि इसमें मैंने क्या लिखा था, इसमें क्या नहीं लिखा था। तो वहाँ पर आपको शॉर्ट नोट्स काफी हेल्प करने वाले हैं। आपने शॉर्ट नोट्स बना लिए, अब आपको एक और चीज का जो ध्यान रखना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है प्रिपरेशन का, लेकिन कहीं ना कहीं ये नेग्लेक्ट हो जाती है। मैं बार-बार बोल रहा हूं, revision is the integral part of your preparation. आपको डेली बेसिस पे रिवीजन करना है, आपको वीकली बेसिस पे भी रिवीजन करना है। आपकी क्लासेस मंडे टू सैटरडे हैं, संडे को आप रिवीजन करेंगे। जो भी मंडे टू सैटरडे आपने पढ़ा है उसका संडे को आप एक बार रिवीजन कर लो। पीरियोडिक रिवीजन आपको करना है। आपका सब्जेक्ट खत्म हो चुका है, किसी एक दिन आपको उस पूरे सब्जेक्ट का रिवीजन कर लेना है। In GATE exam it is not important कि आपने कितना सिलेबस कवर किया है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आपने कवर किया है उसको आप कितना रिटेन कर पा रहे हो। आपने 100 नंबर का सिलेबस कंप्लीट किया है लेकिन आप 40 नंबर का रिटेन नहीं कर पा रहे हो, इट इज वेस्ट। आपने 80 नंबर का कवर किया है, आप 80 के 80 नंबर का रिटेन कर पा रहे हो, this is the thing which is going to give you the rank, this is the thing which is going to fetch you the rank. Now आप रिवीजन करते जा रहे हो वीकली बेसिस पे। अब एक और चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको अपने आप को इवैल्यूएट करना है, आपको अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएट करना है। ऐसा नहीं कि सीधा हम गेट के एग्जाम में जाके देखेंगे कि हमने कितना पढ़ा है और कितने मार्क्स आ रहे हैं। कंटिन्यूअसली आपको अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएट करना है with the help of quizzes, with the help of topic wise test of the test series. जी हाँ दोस्तों, unacademy प्लेटफॉर्म पर आपको हर दो हफ्ते में एक क्विज मिलेगी, कई बार वीकली बेसिस पे आपको क्विज मिलेगी। आपको टेस्ट सीरीज मिलने वाली है जिसका नाम है विराट टेस्ट सीरीज। यस, जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो विराट टेस्ट सीरीज आपके सब्सक्रिप्शन में ही अवेलेबल होती है, जहाँ पर आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिल रहे होंगे। आपने टॉपिक्स पढ़े, टॉपिक वाइज टेस्ट लिख लिया। आपके जो भी एडुकेटर हैं वो आपके लिए बाई वीकली क्विजेस कंडक्ट कर रहे होंगे या फिर वीकली बेसिस पे क्विजेस कंडक्ट कर रहे होंगे। आपको एक भी क्विज मिस नहीं करना है।
नाउ जैसे जैसे आपका सब्जेक्ट्स खत्म होते जाएंगे आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लिखना है और ये सारी चीजें आपको संडे वाले दिन करनी है, चाहे वो बाई वीकली क्विजेस हैं या फिर टॉपिक वाइज टेस्ट हैं या फिर सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हैं। ये सारा आपका संडे को होगा। मंडे टू सैटरडे आपको लर्निंग के लिए रखना है, एनटीपीपी सॉल्व करने के लिए रखना है, पीवाईक्यू सॉल्व करने के लिए रखना है, डेली रिविजन के लिए रखना है। अगर आप इस प्रोसेस को कंटिन्यूअसली फॉलो करते हैं up to November end, trust me आपका कॉन्फिडेंस इस लेवल पे पहुंच जाएगा कि आप खुद बोलोगे कि सर अब डर नहीं लग रहा है, मेरा पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। रिमेंबर बेटा, यहां पे जो मैंने नंबर ऑफ आवर्स लिखे थे 1380, वो मैंने उस हिसाब से लिखे हैं जिस हिसाब से मैं पढ़ाता हूं, एकदम डेप्थ में जाके एक एक डेरिवेशन करवाता हूं, एक एक चीज को एक्सप्लेन करते हुए चलता हूं, एक एक टॉपिक पर वैरायटी के क्वेश्चंस करवाते हुए चलता हूं। तो उस लेवल पे जाकर अगर आप सिलेबस कंप्लीट कर रहे हो, नवंबर एंड तक अगर आपने कर लिया तो 100% आप एक अच्छी रैंक लाने की रेस में आ चुके हो। अब आपकी रैंक कितनी अच्छी आएगी वो इस चीज पर डिपेंड करेगा कि नवंबर एंड सिलेबस कंप्लीट होने के बाद आप फुल सिलेबस का रिवीजन कितने अच्छे से कर रहे हो, आप फुल सिलेबस का रिवीजन कितने अच्छे से कर रहे हो, जो क्वेश्चंस आपके स्टार मार्क थे उनकी प्रैक्टिस आप कितने अच्छे से कर रहे हो, जो आपको विराट टेस्ट सीरीज मिली है उस टेस्ट सीरीज को आप कितने अच्छे से लगा रहे हो, उसके full length test, mock test आप कितने फ्रिक्वेंटली लगा रहे हो, कितने अच्छे से लगा रहे हो, एंड एट द एंड जो टेस्ट सीरीज आप लिख रहे हो उसकी एनालिसिस आप कितने अच्छे से कर रहे हो। ये सर एनालिसिस कैसे करते हैं बेटा, ये मेरी जिम्मेदारी है, don't worry about this. Sir analysis कैसे की जाती है टेस्ट सीरीज की ये मैं बताऊंगा, इसी के लिए तो आप नेगी टेन लगा रहे हो ना, that's why you are using the Negi ten code to join Unacademy plus. ये मेरी जिम्मेदारी है आपको बताना, है ना। एक बार आप नेगी टेन लगाकर प्लेटफॉर्म पे आ जाते हो तो आपकी पूरी जिम्मेदारी मेरी हो जाती है। I am going to guide you, I am going to mentor you for both ME and XE. Now, now अब आपके दिमाग में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर, सर बेस्ट टाइम क्या है प्रिपरेशन स्टार्ट करने का, और सर बेस्ट सब्जेक्ट्स कौन से हैं प्रिपरेशन स्टार्ट करने का। तो मैं अज्यूम करके चल रहा हूं, आ, या तो अभी आप सिक्स सेमेस्टर में आ चुके हो या फिर आप अभी फोर्थ सेमेस्टर में आ चुके हो, है ना। बाकी पास आउट्स वाले के लिए या फिर जो अभी फोर्थ ईयर में उनके लिए तो ऑफकोर्स कंपलसरी है। नाउ बेटा अगर आप सिक्स्थ सेमेस्टर में आ चुके हो तो आपको फरवरी 2024 से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए, ताकि मैं लिख भी देता हूं, मैं लिख भी देता हूं जो मेरे नेगी सोल्जर्स ऐसे हैं जो अभी सिक्स्थ सेमेस्टर में आए हैं, जो कि अभी सिक्स्थ सेमेस्टर में आए हैं, तो मेरी सलाह आपको ये होगी बेटा आप अपनी प्रिपरेशन फरवरी 2024 से स्टार्ट कर दो, फेब 2024 से स्टार्ट कर दो, क्योंकि अब आपके पास कॉलेज के साथ साथ एक लास्ट अटेम्प्ट बचा है gate 2025 का। gate 2025 का। अगर आप एक साल में अच्छे से प्रिपेयर करके एक अच्छी रैंक ले आते हो तो जब आप कॉलेज से बाहर निकल रहे होंगे तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी के साथ बाहर निकल रहे होंगे, चाहे वो पीएसयू की अपॉर्चुनिटी है या आईआईएससी बेंगलोर की अपॉर्चुनिटी है या फिर आईआईटी बॉम्बे या फिर इस तरीके की ओल्ड आईआईटीज की अपॉर्चुनिटी है। नाउ कई बार ऐसा होता है जो मेरा सेकंड ईयर का नेगी सोल्जर है, जो मेरा सेकंड ईयर का नेगी सोल्जर है, जो अभी फोर्थ सेमेस्टर में है, जो अभी फोर्थ सेमेस्टर में आया है, उसको ये लगता है कि सर मैं अभी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करूँ या नहीं करूँ, सर मैं अभी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करूँ या नहीं करूँ। तो यार मेरी सलाह तो आपको यही होगी मेरे बच्चे, मेरी सलाह तो आपको यही होगी कि अभी आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, क्योंकि अगर आप अभी से ही अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे, अभी से ही आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो जब आप नेक्स्ट ईयर सिक्स सेमेस्टर के आसपास, फिफ्थ सेमेस्टर खत्म होते होते, सिक्स सेमेस्टर स्टार्ट होते होते जब आप gate 2025 लिख रहे होंगे तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन जाएगी, आपका सिलेबस हो जाएगा कंप्लीट, जहाँ पर आप पहला attempt दे सकते हैं थर्ड ईयर में, और उसके बाद जब आप फोर्थ ईयर में नेक्स्ट attempt लिख रहे होंगे तो आपकी एक अच्छी रैंक आने की पॉसिबिलिटी काफी बढ़ जाएगी। आप अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर पाओगे, जो आपकी 2025 में हुई थी उससे अच्छी परफॉर्मेंस आप 2026 में दे पाएँगे। तो आपको एक डबल सिक्योरिटी मिल जाती है, आपको एक डबल चेक मिल जाता है कि भाई मान लो अगर पहले attempt में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं भी हुआ तो मुझे एक अच्छा एक्सपीरियंस गेन हो जाएगा, मेरा एक अच्छा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और मैं फिर फाइनल attempt में फोड़ दूँगा। ठीक है, ये चीज क्लियर है बेटा, ये चीज क्लियर है। नाउ आप gate 2025 में फर्स्ट attempt लिख सकते हो। ना सर कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनसे मुझे अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए, एक आइडियल प्रिपरेशन strategy क्या होनी चाहिए, किन सब्जेक्ट से मुझे अपने अपना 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 gate की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। तो बेटा कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो मुझे लगता है कि अगर आप इनसे स्टार्ट करोगे तो काफी अच्छा रहेगा। For example basic thermodynamics, basic thermodynamics, fluid mechanics, fluid mechanics, engineering mechanics, engineering mechanics, strength of materials, strength of materials, engineering mathematics, engineering mathematics, general aptitude, general aptitude. ये छह सब्जेक्ट हैं बेटा, ये छह सब्जेक्ट हैं जिनके साथ आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। मैं लिख देता हूं छठा सब्जेक्ट भी, जनरल एप्टीट्यूड। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आप ऐसा ही क्यों बोल रहे हो, इन्हीं सब्जेक्ट के साथ हमको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। रीजन मैं बताता हूं बेटा। देखो सबसे पहली बात तो यार ये जो छह सब्जेक्ट्स अभी मैंने आप लोगों के सामने लिखे हैं ये बहुत बेसिक सब्जेक्ट्स हैं। मतलब इनको पढ़ने के लिए ऐसा नहीं कि आपको प्रायर किसी और सब्जेक्ट की नॉलेज होना कंपलसरी है। Basic thermodynamics doesn't matter, doesn't matter कि आपने पहले पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, और कहीं ना कहीं आपको ट्वेल्थ क्लास में नॉलेज है, इलेवंथ क्लास में आपने हीट वाला पार्ट पढ़ा है, तो बेसिक थर्मोडायनामिक्स आपने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, तो वहाँ से आप कोरिलेट करते हुए चले चलते जाओगे। फ्लूइड मैकेनिक्स अगेन कोई नई चीज़ नहीं है, आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ी है। Engineering mechanics, strength of materials eleventh class में आपने पढ़ी है। मैथमेटिक्स कहीं ना कहीं बीटेक के first semester, second semester, third semester में आपने पढ़ा है। जनरल एप्टीट्यूड कहीं ना कहीं आपने नाइन्थ टेंथ की जो आपकी मैथमेटिक्स है वही कहीं ना कहीं घूमकर यहाँ पर आती है। बात समझ में आ रही है? तो ये टोटल छह सब्जेक्ट्स हैं जिनसे आपको, आप कोई भी दो चूज कर लो और आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। नाउ एक और मेरी सलाह होगी, वो सलाह ये होगी कि बेटा जब भी आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोशिश करो कि ये छह सब्जेक्ट्स आप सबसे पहले कंप्लीट कर लो। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो कि पहले इन छह सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करो फिर बाकी दूसरे सब्जेक्ट करना। पहली चीज बेटा, ये जो छह सब्जेक्ट्स मैंने आपके सामने लिखे हैं, they are the high weightage subjects. ये हाई वेटेज वाले सब्जेक्ट्स हैं। आपके पचास पचपन मार्क्स किसी भी gate exam का आप आ, पेपर उठा लेना, आपको यहाँ से पचास से पचपन नंबर का पेपर मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ ये जो छह सब्जेक्ट्स हैं यहाँ से आपको fifty to fifty marks, fifty to fifty five marks, fifty टू 55 मार्क्स का पेपर मिल जाएगा। पॉइंट नंबर वन, हाई वेटेज है। दूसरी चीज, जैसा कि आप लोगों को पता है gate 2021 एंड ऑनवर्ड्स आप गेट का एग्जाम टू पेपर से लिख सकते हैं। तो अगर आप इन सब्जेक्ट्स को कंप्लीट कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आपका जो गेट XE वाला सिलेबस है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है। और यार अगर ये छह सब्जेक्ट्स आपने अच्छे से पढ़े हैं, अगर ये छह सब्जेक्ट्स आपने अच्छे से पढ़े हैं तो 100% यार गेट मैकेनिकल के साथ साथ आपकी ये जो गेट XE वाला जब आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेते हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल एक अलग लेवल पे पहुंच जाता है। You will be feeling confident कि यार चलो ठीक है, मैकेनिकल का तो मैं कर ही रहा हूं और मेरा XE का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। तो अगेन आपको डबल सिक्योरिटी मिल जाती है कि मैकेनिकल में अगर थोड़ा ऊपर नीचे भी होगा तो मैंने गेट XE का पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो मेरी कहीं ना कहीं मुझे कुछ ना कुछ आईआईटीज में एडमिशंस मिल जाएगा, मुझे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मेरी प्रिपरेशन से मिल जाएगा। जिनको गेट XE के बारे में नहीं पता है, थोड़ा सा मैं बता देता हूं बेटा। जिस तरीके से गेट मैकेनिकल का पेपर कंडक्ट होता है ठीक उसी तरीके से गेट XE का पेपर भी कंडक्ट होता है। It is also one of the paper. Mechanical के पेपर का कोड एमई होता है, इंजीनियरिंग साइंसेज के पेपर का कोड XE है, है ना। XE पेपर जब मैं बोल रहा हूं तो इसका मतलब है इंजीनियरिंग साइंसेज। और यहां पर क्या होता है, जो आपका एप्टीट्यूड वाला पार्ट है ये कंपलसरी है 15 मार्क्स का, जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वाला पार्ट है ये कंपलसरी है 15 मार्क्स का। और आपके पास टोटल 7 सेक्शंस होते हैं जिनमें से आपको दो सेक्शन लिखकर एग्जाम लिखना होता है, दो दो सेक्शन चूज करके एग्जाम लिखना होता है, 35 मार्क्स ईच। नाउ देखो, एप्टीट्यूड मैथमेटिक्स कंपलसरी है। अब जो मैकेनिकल का एस्पिरेंट है उसके लिए जो रेलिवेंट ऑप्शंस हैं 7 सेक्शन में से, वो है एक तो फ्लूइड मैकेनिक्स XEB, दूसरा है सॉलिड मैकेनिक्स XED और तीसरा है थर्मोडायनामिक्स XCE। तो जैसे ही आपने उन छह सब्जेक्ट्स को कंप्लीट किया, जैसे ही आपने इन छह सब्जेक्ट्स को कंप्लीट किया तो 100% आप देख पा रहे होंगे कि कहीं ना कहीं आपने इनको भी टच कर लिया है। आपका जनरल एप्टीट्यूड हो चुका है, मैथमेटिक्स हो चुका है, फ्लूइड मैकेनिक्स हो चुका है, सॉलिड मैकेनिक्स हो चुका है और आपका थर्मोडायनेमिक्स भी टच हो चुका है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल आपकी प्रिपरेशन के दौरान काफी हाई हो जाएगा। आपको ये चीज समझ में आ जाएगी कि मेरा XE का सिलेबस तो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको बाकी के मैकेनिकल के सब्जेक्ट्स करने चाहिए। अब मैं आपको यहां पर एक और सलाह दूंगा बेटा, यहां पर मैं आपको एक और सलाह दूंगा। अगर आप गेट की एक सिंसियर प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, राइट फ्रॉम द बिगिनिंग आप जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करो, चाहे वो एनटीपीपी के क्वेश्चन सॉल्व करो, चाहे फिर वो आप पीवाईक्यू सॉल्व करो, use virtual calculator. Please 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 virtual calculator को यूज करना। मेरी लास्ट 10 दिन में काफी लर्नर से बात हुई है, सर हम लोग वर्चुअल कैलकुलेटर के हैबिचुअल नहीं थे, sir silly silly calculation mistakes हुई हैं। और सबसे बड़ा रीजन क्यों बोल रहा हूं मैं वर्चुअल कैलकुलेटर को यूज करने का, क्योंकि जो आपका मैनुअल कैलकुलेटर है, जो आप कॉलेज में यूज करते हैं, जो आप अपने यूनिवर्सिटी लेवल के एग्जामिनेशन के लिए यूज करते हैं, वो कैलकुलेटर और ये कैलकुलेटर बिल्कुल अपोजिट है, बिल्कुल अपोजिट है, है ना। तो स्टार्टिंग से ही मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़कर आपसे विनती है कि अगर आप सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं gate 2025 के लिए या फिर 26 के लिए, स्टार्टिंग से वर्चुअल कैलकुलेटर यूज करते हुए चलना। यहां पर आपका हाथ बैठ गया तो एग्जामिनेशन में ये जो वर्चुअल कैलकुलेटर है आपकी silly silly mistakes, calculation mistakes नहीं होने देगा। यहां तक क्लैरिटी है। अब आपके दिमाग में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर, सर मेरा 2024 का पेपर अच्छा नहीं हुआ, लेकिन सर मैंने मन बना लिया है कि मैं 2000, बहुत सारे ड्रॉपर्स होंगे, बहुत सारे फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स होंगे जो कि एक साल ड्रॉप करना चाह रहे होंगे कि सर 2024 में मेरे, मेरी तरफ से कुछ कमी रह गई, आ, मुझे उस लेवल का कंटेंट कहीं और नहीं मिल पाया जिससे कि मैं एक अच्छी रैंक ला पाऊँ, या फिर एक्स वाई जेड रीजन की वजह से मुझे अच्छा कंटेंट मिला भी तो मैं अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाया, कुछ मेरे ही अपनी तरफ से कमियां रह गई, लेकिन सर मैं अब मन बना लिया है मैंने कि 2025 के लिए मुझे फोड़ना है। तो बेटा I will be telling you restart, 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 है ना। रीस्टार्ट बटन दबा दो, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। Don't waste your time and trust me, I am always there for you people. And continue रखो अपनी प्रिपरेशन को जब तक कि आपके पास एक फाइनल सेटलमेंट का ऑफर लेटर ना आ जाए। जब आपके हाथ में एक ऑफर लेटर आ जाएगा तब जाके आपको रुकना है, थमना है, एक अपनी लाइफ में जो सक्सेस मिली है उसको एंजॉय करना है, है ना। ठीक है, ठीक है। एक और चीज मैं बता देता हूं बेटा, काफी लोगों के दिमाग में ये होगा कि सर हम unacademy तो ज्वाइन करना चाह रहे हैं, unacademy प्लस का Subscription लेना चाह रहे हैं, लेकिन सर आप ये बताओ आप क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ाओगे और हमें आपसे क्या-क्या इनपुट मिलने वाला है। तो मैं बेटा आपको ये भी बता देता हूं, unacademy प्लस पर मेरा बेसिक थर्मोडायनेमिक्स ऑलरेडी चल रहा है, है ना, और मैं नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, और यहां से यहां से थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड हाफ स्टार्ट हो जाता है जो कि पहले हाफ के इंडिपेंडेंट है। तो बाई चांस अगर आप चाहते हो कि आप थर्मोडायनेमिक्स की जर्नी मेरे साथ कंटिन्यू करो और स्टार्टिंग का जो पार्ट है आप चाहो तो उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हो। मैं फ्राइडे से 16 फरवरी से बेसिक थर्मोडायनेमिक्स का एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं। 6 पीएम से 6 पीएम टू 8:30 पीएम, 9 पीएम तक मेरी क्लास होती है unacademy प्लस की। आप मेरे साथ यहां से लाइव जुड़ सकते हैं, है ना। ये मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनका मन है कि हम Negi Sir के साथ झम तरीके से लाइव प्रिपरेशन करें। तो जी हाँ दोस्तों, मैं लाइव पढ़ा रहा हूं, unacademy प्लस पर पढ़ा रहा हूं, 6 पीएम टू 8:30 पीएम वाले स्लॉट पर पढ़ा रहा हूं। क्लास छोड़ते छोड़ते कहीं ना कहीं 9 बज जाता है, तो 6 टू 9 आप मानकर चल सकते हो कि मैं पढ़ा रहा हूं unacademy प्लस पर लाइव। और ये मैं 16 फरवरी से एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं, आपको हर चीज समझ में आएगी, वो जिम्मेदारी मेरी है। और बाकी के जो 5 चैप्टर हैं आप एक रिकॉर्डेड मोड में कंटिन्यू कर सकते हैं। और सर आप अपना पूरा स्केड्यूल बता दो, सर आप अपना पूरा स्केड्यूल बता दो कि आप कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हो, किस सीक्वेंस में पढ़ाने वाले हो। तो मैं आपको बता देता हूं बेटा, थर्मोडायनेमिक्स के बाद मैं फ्लूइड मैकेनिक्स स्टार्ट कर रहा हूं, उसके बाद मैं हीट ट्रांसफर पढ़ाऊंगा, and then again, again I will be teaching basic thermodynamics, क्योंकि मुझे पता है मेरे काफी नेगी सोल्जर्स हैं जिनका बेसिक थर्मोडायनेमिक्स वाला पार्ट छूटा हुआ है, तो मैं फिर से बेसिक थर्मोडायनेमिक्स स्टार्ट करूंगा। एक बार आपका बेसिक थर्मोडायनेमिक्स हो गया, फिर मैं एटीडी पढ़ाऊंगा, उसके बाद मैं टर्बो मशीनरी पढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद एक एक्स्ट्रा टॉपिक्स ऑफ XEB का कोर्स भी मैं लेकर आने वाला हूं। जो XEB का फ्लूइड मैकेनिक्स है उसमें कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं, कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जो कि मैकेनिकल में नहीं है। तो ये जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स ऑफ XEB है, चाहे वो पोटेंशियल फ्लो है, चाहे फिर वो आपका exact solutions of Navier Stokes equation है, वो पूरा मैं आपको पढ़ाने वाला हूं एक सेपरेट कोर्स में। हर साल मैं लॉन्च करता हूं, इस साल भी लॉन्च करूंगा, 2024 वालों के लिए लॉन्च किया था, 2025 वालों के लिए भी लॉन्च करूंगा। और इसके बाद मैं कुछ सरप्राइज कोर्स भी आपके लिए लॉन्च कर सकता हूं। तो this is the minimum which you can expect from me, ये मिनिमम है जो आप मेरे से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं कुछ सरप्राइजेस आपके लिए लॉन्च कर सकता हूं। क्लियर है बेटा? क्लियर है? तो यस, आपको फिर बता दूं, unacademy प्लस पर अभी मैं थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा रहा हूं। 16 फरवरी से आप मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हैं सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के लिए 6 पीएम टू 9 पीएम वाले स्लॉट में। उसके अलावा ये सारे कोर्सेज मेरे लाइव आने वाले हैं, है ना। ये जितने भी कोर्सेज हैं, each and every course will be live, will be live, है ना। ये unacademy प्लस पर हम लाइव ही पढ़ाते हैं, तो ये सारे के सारे कोर्सेज आपको मेरी तरफ से लाइव मिलने वाले हैं। एंड ऑफ कोर्स जो मैंने आपको डेडलाइन दी है नवंबर एंड, उससे पहले पहले ही ये सारे कोर्सेज आपके खत्म होने वाले हैं with complete depth of GATE mechanical, engineering service examination, GATE XE paper. ठीक है, चलो आपकी कुछ क्वेरीज है तो पूछ लो बेटा। चलिए, आपकी कुछ क्वेरीज है तो फटाफट से पूछ लो। अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो फटाफट से पूछ लो, I will answer all your queries.
कुछ क्वेरीज हैं तो फटाफट से पूछ लीजिए मेरे बच्चों, कुछ भी क्वेरीज हैं, है ना। अवधेश वेरी गुड, कुछ भी क्वेरीज आपकी हैं तो मेरे से पूछ लो। मैंने आपके सामने पूरा रोड मैप बता दिया है। हेलो बेटा आदित्य, अवधेश कैसे हो, आसिफ, सुकुमार, धना रेड्डी, कुछ भी क्वेरीज है पूछ लो बेटा। बेटा एक्यूरेसी और स्पीड के लिए मैंने बताया था, पहले आप एक्यूरेसी पे ध्यान देना शुरू के दो घंटा, उसके बाद एक घंटा आप ध्यान दे सकते हो। सुकुमार माजी बोल रहे हैं सर प्रोडक्शन दीपराज सर लेने वाले हैं, बिल्कुल। मैथ्स जीसी सर लेने वाले हैं, ये मुझे कंफर्म नहीं है कि मैथ्स जीसी सर लेंगे कि नहीं लेंगे, बट प्रोडक्शन तो दीपराज सर ही पढ़ाने वाले हैं। Sukumar don't worry about that. Sunny बोल रहे हैं सर वो क्या करें जो Subscription ना ले पाए। बेटा मेरा ये जो चैनल है unacademy gate me pi xe, इसको आप फॉलो करो, यहाँ पे काफी चीजें आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं जो आप फॉलो कर सकते हो। एटलीस्ट यहाँ से आप क्वालिफाई तो आराम से कर लोगे। अभिषेक ठाकुर बोल रहे हैं सर XE का टेस्ट सीरीज, बेटा इस बार मैं unacademy प्लस पर ही XE की टेस्ट सीरीज लाने वाला हूं। ऑलरेडी हम लोगों ने काफी डिस्कशन कर लिए हैं, तो 2025 के जो मेरे XE के एस्पिरेंट्स हैं उनको unacademy पर ही विराट टेस्ट सीरीज मिलेगी गेट XE के लिए, तो आपको चिंता नहीं करनी है। Sir in 2024 I haven't done SOM and engineering mechanics from XE point of view, should I complete it? Complete कर लो ना बेटा विनीत, कंप्लीट कर लो, अभी तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है, 2025 के लिए आप कंप्लीट कर सकते हो। चलो और कुछ क्वेरीज है मेरे बच्चों? तो यार जिनको भी जुड़ना है मेरे साथ unacademy प्लस पर, मैं बता दूं नेगी टेन लगाने पर आपको 50% का फ्लैट ऑफ मिल रहा है। नेगी टेन लगाओ, मेरी पर्सनल गाइडेंस में आओ, I will make sure कि नेक्स्ट gate attempt में आपका बेस्ट परफॉर्मेंस निकल कर आए, आप एक अच्छा परफॉर्मेंस दे पाओ। आदित्य बोले सर मैं सेल्फ स्टडी कर रहा हूं, सभी सब्जेक्ट का सिलेबस टॉपिक वाइज मिल जाए तो अच्छा रहेगा। चलो मैं अवेलेबल करवा दूंगा बेटा आदित्य, don't worry, मैं अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। चलो तो यार मैंने आपको क्लैरिटी दे दी है कि क्या-क्या चीजें हैं जो आपको फॉलो करनी है, है ना। और यस एक और चीज, कल मैं फिर लाइव आ रहा हूं 9:30 पीएम वाले स्लॉट में। आपको अगर किसी भी तरीके की कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हैं। आस्क नेगी टेन एनीथिंग सेशन में लेकर आ रहा हूं, गेट एंड ईएससी स्पेशल है। आपको किसी भी तरीके की कोई भी कंफ्यूजन है अपनी प्रिपरेशन रिलेटेड, आपको कुछ भी पूछना है, आप मेरे से यहां पर डिस्कस कर सकते हैं।
ये, ये सारे रैंकर्स हैं जो कहीं ना कहीं परमानेंट सेटलमेंट पा चुके हैं। gate 2023 फोड़कर 24 वाली फोटोज आप देखेंगे तो पूरा भर जाएगा। 2025 के लिए आप नेक्स्ट होने चाहिए। एम ई प्लस XE मतलब नेगी टन। रे बाबा, आज का आज का जो नेगी सोल्जर है वो 100% कल का आईआईटीएन है। अरे बाबा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। आईएएस ऑफिसर भी बन सकता है, पीएसयू ऑफिसर भी बन सकता है। अरे बाबा, 9 तारीख से नए उम्मीद बैच स्टार्ट हो चुके हैं 2025 के लिए, संग्राम बैच स्टार्ट हो चुके हैं 2026 के लिए, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक और चीज बता दूं बेटा, अगर आप आइकॉनिक का Subscription लेते हैं तो ये जितनी भी बुक्स मैं आपको दिखा रहा हूं 15 दिन में, 15 दिन के अंदर अंदर आपको हार्ड कॉपी के फॉर्म में घर पर पहुंच जाती हैं। आप ईएमआई के थ्रू पे कर सकते हैं, आप लोन के थ्रू पे कर सकते हैं। अगर आप लोन के थ्रू पे करना चाह रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना, इस पेमेंट गेटवे में जाओ, लोन वाला ऑप्शन क्लिक करो, कुछ इस तरीके से आपके सामने आएगा। आपको ये गेट स्टार्टेड वाले टैब पर क्लिक कर देना है। कुछ माइनर डिटेल्स हैं, कुछ छोटी-छोटी डिटेल्स हैं, वो आपको फिल कर देना है। Within fraction of time you will be getting the call from Unacademy. आपको बताना है कि भाई मैं नेगी सोल्जर हूं, मेरा कोड नेगी टेन है और मैं Subscription लेना चाह रहा हूं। 2 घंटे में अप्रूवल हो जाएगा, मिनिमल पेपर वर्क है, फ्लेक्सिबल टेन्योर्स है और सबसे बड़ी बात नो कॉस्ट ईएमआई है, 0% इंटरेस्ट है। ये रहा क्यूआर कोड, इस क्यूआर कोड को स्कैन करो, आपको gate XE का Subscription मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड सेशंस ही मिलने वाले हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस ही मिलने वाली है। एम ई प्लस XE मतलब नेगी टन। अरे बाबा, जैसे आप नेगी टन लगाते हो, I am going to mentor you for both GATE mechanical, GATE XE, ठीक है। और नेगी टन टेलीग्राम चैनल अगर आपने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो कर लो, यहीं पर ही मैं आपको काफी content free of cost available करवाने वाला हूं। आप नेगी टन टेलीग्राम चैनल या तो सर्च कर लो या इस लिंक को टाइप कर दो, या फिर ये क्यूआर कोड है, आप इस क्यूआर कोड को स्कैन भी कर सकते हैं। नेगी सोल्जर हैं तो नेगी टन। अरे बाबा, सर XE के गोल में कुछ नए कोर्सेज ऐड होने वाले हैं क्या? फिलहाल तो यार ऐसा कुछ है नहीं, एक बार आप, आ, टीम से बात कर सकते हो, जो आपके पास सपोर्ट सिस्टम है वहां पर आप बात कर सकते हो। Sir you are great, thank you so much. Awadhesh, ये मेरा unacademy प्लस का बच्चा, बेटा कैसी चल रही है आपकी preparation? What is your feeling Awadhesh, कैसा फील कर रहे हो unacademy प्लस पर आकर? नमस्ते बेटा राम, नमस्ते। डेडिकेशन के लिए सल्यूट है। अरे बाबा, thank you so much Yogesh, thank you so much मेरे बच्चे।
Sir XE के गोल में वन शॉट पेमेंट करना पड़ेगा या फिर लोन है? बेटा वो एक बार आप जाकर देख लो, मुझे उसका आइडिया नहीं है। कृष्णा क्या बोल रहे हैं sir, what about six month subscription, will it be good for me? बेटा मुझे कांटेक्ट कर लो, जिनको भी इस तरीके की कंफ्यूजन है, इस तरीके की क्वेरीज हैं कि सर मैं छः महीने का लूँ या फिर बारह महीने का लूँ, मुझे कांटेक्ट कर लो। ये रहा नेगी टेन टेलीग्राम चैनल, इस नेगी टेन टेलीग्राम चैनल में जाओ, यहाँ से आपको मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा। थोड़ा सा आप पुराने पोस्ट वगैरह देखेंगे तो आपको वहाँ से कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा, मुझे कॉन्टैक्ट करो, I will be helping you. Sir जब से आपसे पढ़ रहा हूँ बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट हो गया, very good, very good Avdesh, very good. चलो thank you so much, thank you so much, take care. And again I am saying please don't miss the opportunity. अगर आपको ज्वाइन करना है, आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, गिव योर बेस्ट, है ना, बेस्ट कंटेंट पढ़ो, बेस्ट गाइडेंस में पढ़ो, बेस्ट प्लेटफॉर्म से पढ़ो, और वो क्या है, unacademy है। अरे बाबा यहाँ खड़े होकर मैं बता रहा हूं, आज की डेट में मैकेनिकल की बेस्ट टीम पूरे देश में, पूरे कंट्री में unacademy पर है। अरे बाबा unacademy पर है। अरे बाबा एक एक टीचर अपने आप में स्टार है। It is all star team, not one star team. ठीक है, चलो thank you so much, love you all, take care, thank you so much, take care बेटा, thank you so much, thank you everyone, thank you.